नमस्कार, मैं चंचल स्वागत करती हूँ यूट्यूब चैनल CHANCHAL KA PITARA में। तो दोस्तों, गर्मी का मौसम जोरों पर है और मार्केट में आम ही आम चारों तरफ दिख रहा है। तो हम चले कच्चे आम का पन्ना बनाते हैं। तो कच्चा आम पन्ना बनाने के देखिए हम चार आम लिए हैं, जो कि ढाई सौ ग्राम हमारा आम है। इसको हम छील लेते हैं। के बाद इसे हम धोकर चाकू की सहायता से या काट लेते हैं, पीस बना लेते हैं। अब हम पतीले में पानी लेकर जो आम कटा हुआ था उसको डाल देते हैं। अब यह एक चम्मच हम नमक डालते हैं। अब ढक्कन बंद करके गैस पर पाँच मिनट के लिए बॉयल होने देते हैं। तब तक हम मसाला तैयार करते हैं। तो मसाला में देखिए हमारा जीरा है, दो चम्मच में ली भून कर रख ली थी। चार इलायची है, गोल मिर्च दस बारह है, एक चम्मच हरा सौंफ ली हूँ और ये हमारा काला नमक है, एक से डेढ़ चम्मच में ली हूँ। ये हमारा चीनी है, जितना आम है उतना ही हम मैंने चीनी बराबर मात्रा में अब इसको ग्राइंडर में पीस कर बिल्कुल बारीक ही कर लेंगे। तो ये हमारा बारीक हो गया है। तब तक देखिए ये भी अच्छे से हमारा आम पक रहा है, पक गया यानी कि। तो इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं ताकि हमारा अच्छे से पक गया है ना मैश हो जाएगा। तो ये तो बहुत गर्म है, इसलिए हम चम्मच निकाल कर चाकू की सहायता से देख रहे कितनी सॉफ्टली ये पुश हो रहा है, दब रहा है, यानी कि अच्छे से ये हमारा पक गया। अब यह मैश करने वाले से मैश कर देते हैं। यहाँ हम मिक्सर में नहीं पीसेंगे इसको, इसको हम ऐसे ही पुश करके दबा दबा कर बनाएंगे। अब देखिए हमारा हो गया है ये, देखिए कितना बारीक हो गया। अब इसमें जो पिसा हुआ चीनी था, जीरा, वो सब ये डाल देते हैं और मिला लेते हैं अच्छे से। अब यहाँ देख रहे हैं हम, और हम ऊपर से पानी डालते हैं ताकि हमारी पतला हो जाता, थिकनेस था हमारे इसमें। अब सबको मिलाते हैं। अब यहाँ देखिए एक इंच में अदरक ली हूँ, इसको छील लेते हैं। और ये हमारा पुदीना, पुदीना तो वैसे ही गर्मी के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। पुदीना अगर आपको गर्मी हो रही, जल्द बाहर से आए हैं तो पुदीना की चटनी, पुदीना का शरबत बनाकर पियेंगे तो जल्दी ही कवर हो जाता है। तो पुदीने को भी और इसको देखिए ग्राइंडर में डालकर बारीक पीस लेते हैं। इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे और थोड़ी नमक, इसको भी हम बहुत बारीक पीस लेंगे। और इसको हम वही जो पान जो हम बना रहे हैं पन्ना, इस पानी में मिला लेंगे।
तो देख रहे हैं ना कितना बढ़िया कलर, कितना बढ़िया हेल्दी, एकदम लू से बचाएगा। अगर बाहर आप जा रहे हैं तो ऐसा ड्रिंक आप बनाकर ले जा सकते हैं। तो यह हम छन्नी से छानेंगे, क्योंकि बच्चे या बड़े मुंह में पड़ता है तो थोड़ा इसके से अजीब लगता है, तो इसलिए हम इसे छन्नी में छान लेंगे तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। तो देख रहे हैं हमारा ये ड्रिंक बिल्कुल तैयार हो गया है। आप ऑफिस में या कहीं भी थोड़ी देर के लिए जा रहे हैं बाहर, या ऐसे भी आप बनाकर फ्रिज में रख लेंगे बोतल में, तो कभी भी हफ्तों तक ये चला जाएगा, कुछ ख़राब नहीं होगा। और इसका secret दिखाते हैं। देखिए गिलास में मैं थोड़ा सा पानी ली हूँ, अब इसमें सत्तू डाल रहे हैं। ये चने का सत्तू है, इसको अब हम मिला लेते हैं।
Sattu का और सारी रेसिपी देखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं, उसमें बहुत सारी रेसिपी हैं।
अब इसमें हम आम पना डालते हैं। अब हम मिला लेते हैं। दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया पेय होता है। अब इसको आप ठंडा रखना चाहते हैं तो एक दो आप बर्फ़ के क्यूब भी डाल सकते हैं। ये हम पुदीना से गार्निश कर देते हैं।
तो देखा दोस्तों, प्रोटीन से भरा आम पना कितना आसानी से हमने बना दिया है। तो आप भी एक बार ज़रूर बनाएं।
दोस्तों आप बनाकर एक बार देखिए, फिर हमें कमेंट करना, हमें बताना कितना बढ़िया। आप बनाकर फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं कुछ दिन के लिए, जब भी बाहर से आएँ तो इसे पीजिए, आनंद लीजिए। ये हमारे शरीर में बहुत जल्दी ही फुर्ती ला देता है। देख रहे हैं ना हमारा ये पेय कैसा लगा दोस्तों, बहुत ही आसानी से बनने वाला, बहुत ही झटपट। और गर्मी में आजकल लू लगने का ज़्यादा
संभावना रहता है, तो गर्मी से बचें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें और CHANCHAL KA PITARA देखते रहें। Thank you.